Exercise 6.5 का सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। ये दिया है <clears throat> ABC is a triangle right angled at C. If AB is equals to 25 centimeter and AC is equals to 7 centimeter, find BC. पिछले क्वेश्चन की तरह इस क्वेश्चन में भी एक ट्राइंगल है जो राइट एंगल ट्राइंगल है और वो राइट एंगल जो है सी पॉइंट पे बना रहा है, यानी कि उसका वर्टेक्स जो सी होगा वहाँ पर 90 डिग्री का मेजरमेंट होगा। अब यहाँ पर दिया हुआ है कि अगर ए बी जो है, ए बी का लेंथ अगर 25 सेंटीमीटर है और ए सी का लेंथ 7 सेंटीमीटर है तो बी सी का लेंथ कितना होगा ये हमको फाइंड आउट करना है। तो किस तरीके से बी सी का लेंथ फाइंड, फाइंड आउट करेंगे, चलिए इसको देखते हैं वाइट बोर्ड में।
पहले इसका एक
रफ डायग्राम बना के देखते हैं। तो राइट एंगल ट्राइंगल कैसा होता है आपको पता है, ये इस तरीके से यहाँ पर जो 90 डिग्री का मेजरमेंट होता है, ठीक है, ये 90 डिग्री का मेजरमेंट होता है, इसको राइट एंगल ट्राइंगल बोलते हैं। अब इसका नाम कैसे देंगे, तो क्वेश्चन में हमको दिया हुआ है कि ये जो राइट एंगल ट्राइंगल है वो सी पे 90 डिग्री का मेजरमेंट बना रहा है। तो यहाँ पर जो 90 डिग्री का मेजरमेंट बन रहा है इस वर्टेक्स का नाम होगा सी, और सपोज इसको नाम दे देते हैं ए और ये बी। तो अब ये ट्राइंगल हो गया ए बी सी ट्राइंगल हो गया है। अब इसमें देख लेते हैं लेंथ किसका किसका दिया हुआ है। जो पहला लेंथ दिया हुआ है वो ए बी का लेंथ दिया हुआ है, ये है ए बी, ठीक है, इसका लेंथ दिया हुआ है 25 सेंटीमीटर। और एक लेंथ दिया हुआ है ए सी का, ये जो ए सी है इसका लेंथ दिया हुआ है 7 सेंटीमीटर, ठीक है। मैं ए यहाँ लिया हूँ, ज़रूरी नहीं कि आप भी यहाँ लो, आप यहाँ ले सकते हो, ये सिर्फ एक रफ डायग्राम है समझने के लिए। तो यहाँ पर अब इस वाले जो लेंथ है, इस बेस का जो लेंथ है, ये हमको फाइंड आउट करना है। तो इसको एक काम करते हैं, पहले जो जो दिया है उसको लिख लेते हैं। A B is equals to 25 centimetre और A C is equals to 7 centimetre. तो फाइंड आउट हमको क्या करना है, बी सी का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो पाइथागोरस प्रॉपर्टी को यहाँ पर फिर से अप्लाई करेंगे। और जो लोग इस वीडियो पे नए आए हुए हैं अभी तक, वो अगर मेरा पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं उनको बता दूं पाइथागोरस प्रॉपर्टी के बारे में हम इस एक्सरसाइज के पहले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा एक्सरसाइज 6.5 का। आप उस लिंक में जाके पहला वीडियो जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के नाम से आप उसको देख लीजिए, तो पाइथागोरस प्रॉपर्टी क्या होता है वो आपको क्लियर हो जाएगा। उसके बेस पे हम ये क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर लिख लेंगे by Pythagoras theorem. Pythagoras theorem क्या बोलता है, हाइपोटेनस का जो स्क्वायर होता है वो बेस और परपेंडिकुलर के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। तो यहाँ हाइपोटेनस है ए बी, तो लिखेंगे A B square is equals to base है B C square प्लस परपेंडिकुलर है ए सी स्क्वायर। ठीक है, मैं ज़रूरी नहीं है कि मैं यहाँ ए लिया हूँ तो आप भी यहाँ ए लोगे, आप यहाँ ए ले सकते हो, बी को यहाँ पर लिख सकते हो। ये सेवन सेंटीमीटर इधर चला जाएगा, इसको फाइंड आउट करना रहेगा, मतलब वही देगा आपको, इसी फार्मूला से फाइंड आउट करना है। तो अब देखते हैं वैल्यू पुट करेंगे, ट्वेंटी, ए बी का वैल्यू दिया है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ये, ठीक है, is equals to B C हमको फाइंड आउट करना है तो B C square as it is रहेगा, प्लस ए सी का स्क्वायर, ए सी दिया हुआ है सेवन सेंटीमीटर तो सेवन का स्क्वायर लिख लेंगे। ठीक है, अब ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर यानी कि twenty five into twenty five, multiply अगर करते हैं तो फाइव फाइव ज़ार ये हो गया ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन प्लस टू हो गया ट्वेल्व, ये हो गया टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव, ये आ गया फाइव टू और ये five plus one six, six hundred twenty five आ गया। अब बी सी स्क्वायर तो हमको वैल्यू पता नहीं है तो बी सी स्क्वायर को एज इट इज़ लिख देंगे, प्लस सेवन का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर मतलब सेवन इंटू सेवन जो होता है फोर्टी नाइन, ये हो गया फोर्टी नाइन। अब आपको सिंपल इक्वेशन याद होगा, यहाँ पर बी सी स्क्वायर का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ये हमारे लिए वेरिएबल है, फोर्टी नाइन प्लस में है, इसको इस साइड अगर शिफ्ट करेंगे तो इधर आके माइनस में हो जाएगा ये, तो यह हो जाएगा six hundred twenty five minus forty nine is equals to B C square. अब सिक्स ट्वेंटी फाइव में से फोर्टी नाइन को अगर अपन सब्सट्रैक्ट करेंगे, ये हो गया वन, ये हो गया फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस नाइन हो गया सिक्स, वन से फोर नहीं जाएगा, ये फाइव, ये हो गया इलेवन माइनस फोर हो गया नाइन, सॉरी इलेवन माइनस फोर हो गया सेवन और ये हो गया फाइव, तो बच गया हमारे पास five hundred seventy six is equals to B C square. अब यहाँ पर हमको फाइंड आउट करना है वैल्यू बी सी का, लेकिन यहाँ पर वैल्यू हमारे पास आ गया बी सी स्क्वायर का, तो बी सी स्क्वायर में से ये स्क्वायर हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना पड़ेगा। स्क्वायर रूट फाइंड आउट करने का सिंपल फॉर्मूला है, आपको इसका एलसीएम लेना है पहले, फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स का एलसीएम लेंगे, लास्ट में सिक्स है यानी कि इवन नंबर है, टू से डिविजिबल है, टू से डिवाइड कर देते हैं, ये होगा टू टू ज़ा फोर, इधर हो गया सेवनटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अगेन टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर से इवन नंबर है, टू से डिविजिबल है, टू से डिवाइड करते हैं, ये हो गया टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, फिर से टू से डिविजिबल है, आप चाहो तो डायरेक्ट ट्वेल्व से कर सकते हो, यहाँ पर ट्वेल्व से डिवाइड हो जाएगा, वन हंड्रेड फोर्टी फोर को अगर ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व करोगे तो हो जाता है, ठीक है, तो अगर ट्वेल्व से करते हैं तो ट्वेल्व टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा, फिर ट्वेल्व से अगर करेंगे तो आ गया वन। अब हमारे पास आ गया two into two into twelve into twelve, आप इन इसको लिख सकते हैं two into twelve into two into twelve is equals to B C square. अब two into twelve, two into twelve दो बार है तो आप लिख सकते हो टू, टू इंटू ट्वेल्व हो गया ट्वेंटी फोर, ये हो गया twenty four into twenty four is equals to B C square.
इधर मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। 24 इंटू ट्वेंटी फोर को आप लिख सकते हो 24 का square is equals to B C square. अब दोनों में स्क्वायर है, दोनों स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, आप लिख सकते हो कैंसलिंग स्क्वायर्स, दोनों साइड से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो बच जाएगा 24 is equals to B C, या फिर लिख सकते हो B C is equals to 24 centimetre. तो बी सी का वैल्यू फाइंड आउट हो गया 24 सेंटीमीटर। ये हो गया एक्सरसाइज 6.5 का सेकेंड क्वेश्चन।